Welcome friends, Bihar STET 2019 के सभी अभ्यर्थियों के लिए पटनाहाईकोर्ट की सुनवाई के पहले बिग अपडेट्स। जानें पूरी खबर विस्तार से। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की खबर से। बिहार में STET परीक्षा बचाने को लेकर अभ्यर्थी पहुंचे हाई कोर्ट। जी हां, STET परीक्षा बचाने को लेकर अभ्यर्थी पटनाहाईकोर्ट पहुंचे हैं। राज्य में 10 साल के बाद 28 जनवरी को STET परीक्षा का आयोजन किया गया था, लेकिन 5 माह बाद बिना किसी ठोस कारण के अचानक इसे रद्द कर दिया गया था। इसे छात्रों में भारी आक्रोश है। छात्रों का कहना है कि जिन 4 सेंटरों पर गड़बड़ी की शिकायत मिली थी, उसकी पुनर्परीक्षा लेकर आंसर की भी जारी कर दी गई थी। परिणाम आने के दिन इसे अचानक रद्द कर दिया गया। इस मामले में सुप्रीम कोर्ट का भी स्पष्ट निर्देश है कि किसी भी परीक्षा को तभी रद्द किया जा सकता है जब उस परीक्षा में कम से कम 10% गड़बड़ी का साक्ष्य मिले। इसी को साक्ष्य बनाकर अभ्यर्थियों ने इस परीक्षा को बचाने के लिए पटना उच्च न्यायालय में कुल 5 रीट याचिका दायर किया है। उन्होंने न्यायालय से न्याय की गुहार लगाई है और साथ ही छात्रों ने मांग की है कि इस परीक्षा को बचाने के लिए कोर्ट में सरकार अभ्यर्थियों का साथ दे। वहीं एक और आक्रोशित अभ्यर्थी कोर्ट जाना बता रहे हैं ट्रेंड बन गया है। जी हाँ, वहीं कुछ अभ्यर्थियों का यह भी कहना है कि आजकल ये ट्रेंड चल गया है कि जो भी कुछ लोग परीक्षा में पास नहीं कर रहे होते हैं वो कोर्ट चले जाते हैं। वे अच्छे ढंग से ली गई परीक्षा को भी चुनौती देकर परिणाम प्रकाशित होने में व्यवधान उत्पन्न करते हैं। छात्रों का कहना है कि अगर ऐसा ही होता रहा तो बिहार में एक भी परीक्षा का सफलतापूर्वक आयोजन से लेकर परिणाम प्रकाशन नहीं हो पाएगा। इस बार छात्रों का कहना है कि वो भी अब चुप नहीं बैठेंगे और वे लोग इस परीक्षा को बचाने के लिए जी जान लगा देंगे। अब बात करते हैं बिहार STET संघर्ष समिति के द्वारा जारी इस लेटर की। जी हाँ, सेवा में श्रीमान माननीय नेता प्रतिपक्ष महोदय, बिहार विधानसभा पटना। विषय STET परिणाम प्रकाशित करवाने के संबंध में। महाशय, सविनय निवेदन यह है कि बिहार में नौ वर्ष बाद बिहार विद्यालय परीक्षा समिति पटना द्वारा आयोजित कदाचार मुक्त बिहार माध्यमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा में पूरे बिहार में 317 परीक्षा केंद्रों पर 28 जनवरी 2020 को दो पाली में दो लाख सैंतालीस हज़ार दो सौ इकतालीस परीक्षार्थी शामिल हुए थे। परीक्षा समाप्ति के तुरंत बाद वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से बोर्ड अध्यक्ष माननीय आनंद किशोर ने कहीं भी किसी प्रकार के धांधली नहीं होने का जिक्र करते हुए सभी जिला पदाधिकारियों को बधाई दी थी। पूरे बिहार में केवल चार परीक्षा केंद्रों पर विलंब से प्रश्न पत्र मिलने के कारण तोड़फोड़ की गई, जिसकी शिकायत मिलने के बाद उन चार परीक्षा केंद्रों की परीक्षा रद्द कर पुनः 26 फरवरी 2020 को बोर्ड के द्वारा परीक्षा ली गई। दो अलग अलग तिथि में परीक्षा लेने के बाद उत्तर कुंजी आंसर की भी जारी किया गया और परिणाम घोषित करने की तिथि 15 मई 2020 बताया गया, लेकिन अचानक बोर्ड द्वारा 16 मई के शाम परीक्षा रद्द करने की घोषणा कर दी गई। STET परिणाम को लेकर पटना उच्च न्यायालय में भी मामला लंबित है। यदि कड़ी सुरक्षा व्यवस्था में ली गई परीक्षा में धांधली हुई तो उसी समय पूरे बिहार के 317 परीक्षा केंद्रों का परीक्षा रद्द क्यों नहीं किया गया? अचानक तीन माह बाद परिणाम घोषित करने के समय परीक्षा रद्द क्यों किया गया? उत्तर कुंजी आंसर की जारी करने के बाद परीक्षा रद्द करना बिहार के युवाओं के भविष्य के साथ खिलवाड़ करने बराबर है, जो बिल्कुल ही अन्यायपूर्ण है। यदि परिणाम घोषित नहीं किया जाता है तो हम लोग सामूहिक आत्मदाह करने पर मजबूर हो जाएंगे। अतः हम सभी परीक्षार्थी महाशय से नम्र निवेदन करते हैं कि हम लोगों के उज्जवल भविष्य को देखते हुए रद्द STET परीक्षा पर बोर्ड एवं बिहार सरकार द्वारा पुनर्विचार कर परीक्षा परिणाम प्रकाशित करवाने की कृपा करें। इस महान कार्य हेतु हम सभी परीक्षार्थी आपके सदैव आभारी बने रहेंगे। आपका विश्वासी समस्त बिहार STET 2019।
अभ्यर्थी। बिहार के STET अभ्यर्थी अपना जी जान लगाकर रिजल्ट को जारी करवाने के लिए कई सारे आंदोलन ट्विटर के माध्यम से भी कर रहे हैं। जी हाँ, ट्विटर कैंपेन के द्वारा हाल ही में 31 जुलाई 2020 को हैशटैग बिहार STET result नहीं तो वोट नहीं ट्वीट कर ट्विटर कैंपेन चलाया गया, जो कि पूरे बिहार प्रदेश में दो नंबर पर रहा और पूरे इंडिया में नौवें नंबर पर रहा। तो इस दौरान अभ्यर्थियों ने अपनी रिजल्ट को जारी करवाने के लिए तरह तरह के प्रयोजन किए, पेपर की कटिंग को ट्वीट किया और STET की रिजल्ट को जारी करवाने के लिए सरकार को अपनी ओर आकर्षित किया। वहीं दूसरी ओर बिहार के प्राथमिक शिक्षा निदेशक डॉक्टर रंजीत कुमार सिंह ने फिर से बिहार STET परीक्षा 2019 के ऑनलाइन आयोजन को लेकर तैयारी करने के लिए STET अभ्यर्थियों को कहा है। उन्होंने एनसीईआरटी बुक के द्वारा तैयारी करने को कहा है, परंतु ना तो इस री एग्ज़ाम की सिलेबस जारी की जा रही है और ना तो स्पष्ट रूप से पटना हाईकोर्ट में लंबित सुनवाई की प्रक्रिया पूरी हो पाई है। बिहार के सभी STET अभ्यर्थी, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, अपने राय विचार STET रिजल्ट से संबंधित, STET री एग्ज़ाम से संबंधित हमें ज़रूर कमेंट करें। वीडियो को जितना हो सके अपने सभी मित्रों को शेयर करें। वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद।